दोस्तों स्वागत है आपका एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो पेपर थर्ड है शैक्षिक तकनीकी एजुकेशनल टेक्नोलॉजी, उसके फिफ्थ यूनिट में आपको क्या पढ़ना है। देखिए पूरे पाँच साल का आप क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे ना, उसी का समराइज़ करके मैं बता रहा हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। एक और चीज़ जान जाइए, आपके पूरे बीएड सिलेबस में सबसे आसान कोई यूनिट है तो वो है शैक्षिक तकनीकी का तीसरा यूनिट। वजह इसलिए क्योंकि आपको कुछ पढ़ना नहीं है, ये सारी जनरल चीज़ें। दूसरी बात कह दूं, नंबर्स ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा हैं, इसमें कोई फिक्स क्वेश्चन नहीं है कि यही पूछा जाएगा, तो नंबर्स ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा हैं लेकिन ये बहुत ही आसान है। आइए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है, पार्ट ए और पार्ट बी में, दो टाइप्स के क्वेश्चन। तो पहली बात समझ जाइए, आपको ये पढ़ना है कि आईसीटी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ने किस प्रकार शिक्षा के गुणों का इम्प्रूव किया, किस प्रकार एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव किया। मतलब ये है कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के प्रयोग से शिक्षा की गुणवत्ता में कैसे सुधार हुआ या शिक्षा की गुणवत्ता कैसे और बेहतर हुआ। मतलब आईसीटी का यूज है ना, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल कितना लाभकारी है एजुकेशन की क्वालिटी इम्प्रूव करने में, और साथ ही साथ इसके गुण और दोष क्या हैं। ठीक है, तो टेक्नोलॉजी का यूज़ करके आपने कितना एजुकेशन में इम्प्रूव किया, शिक्षा की गुणवत्ता में कैसे आपने वृद्धि करी, सुधार किया, इसके बारे में बात करना। तो इसके बारे में अगर सवाल पूछे तो आप आसानी से लिख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा सुधार हुआ। मतलब मैं बताऊंगा कैसे क्या करना है। अब इसकी सहायता से कुछ पॉइंट आपको दिए गए हैं, जैसे कि e learning, blended learning, smart classes, computer, overhead project, virtual classes, LCD और टेलीविज़न। ये वो सारी चीज़ें हैं जिसका शिक्षा के क्षेत्र में इस्तेमाल किया जाता है। और ये सारी ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये आईसीटी की देन है। मतलब इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ही ये देन है, और सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का माध्यम है क्या, ये सारी चीज़ें। अब आप जब इसके बारे में लिखेंगे कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ने एजुकेशन शिक्षा को क्या दिया, तो आप इन सारे नामों को मेंशन करिए। ई लर्निंग, इंटरनेट लर्निंग, ये क्या है भाई, ये एक शिक्षा प्रौद्योगिकी की देन है। और ओवरहेड प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट भी दो प्रकार के होते हैं। पहली बात सुनिए, एक आपने थिएटर्स में पिक्चर देखा होगा, वो पीछे से एक रेज निकलता है और दीवार पे आके उसकी फ़ोटो छपती है और उस पर वीडियो चलता है, उसको ओवरहेड प्रोजेक्ट कहते हैं। ठीक है, प्रोजेक्टर, सॉरी ओवरहेड प्रोजेक्टर। और एक होता है एलसीडी प्रोजेक्टर, जैसे अक्सर यूट्यूबर यूज़ करते हैं अपने एलसीडी पे स्लाइड करके पढ़ाने के लिए, वो होता है एलसीडी प्रोजेक्टर। ठीक है, ई लर्निंग मतलब इंटरनेट लर्निंग, आपको इसके बारे में बखूबी पता है। स्मार्ट क्लासेस के बारे में भी पता है। वर्चुअल क्लासेस का मतलब ऑनलाइन क्लासेस, ऑफलाइन क्लासेस और ऑनलाइन क्लासेस। तो वर्चुअल क्लासेस का मतलब जब शिक्षा और विद्यार्थी एक दूसरे के साथ ना पढ़ के दूर दूर रह के पढ़ते हो और ये सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से, तो उस क्लासेस को वर्चुअल क्लासेस कहते हैं। कंप्यूटर क्या है आपको बखूबी पता है, टेलीविज़न क्या है आपको बखूबी पता है। ब्लेंडेड लर्निंग यानी कि मिश्रित प्रणाली शिक्षा में थोड़ी सी दिक्कत है, तो ये क्या होता है, ये होता है एक ऐसी शिक्षा प्रणाली जिसमें वर्चुअल क्लासेस भी हो और ऑफलाइन क्लासेस भी हो, यानी कि समक्ष क्लासेस क्या कहते हैं उसको, जो सामने से रह के पढ़ा जाए ऑफलाइन क्लासेस, उसको भी वो दोनों हो एक साथ, तो उसको मिश्रित प्रणाली या ब्लेंडेड लर्निंग कहते हैं, ठीक है। मैं इसको बिल्कुल एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि पढ़ना क्या है। अब आइए एग्जाम्स में सवाल एक तो ये हो गया भाई कि आईसीटी के यूज से एजुकेशन की क्वालिटी कैसे इंप्रूव हुई, मतलब सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल से शैक्षिक गुणवत्ता कैसे वृद्धि हुई, ठीक है। इससे पूछा, इसके गुण और दोष पूछ सकता है। अब उसके अलावा देखिए, ये कोई नहीं कह सकता कि अब एग्जाम्पल के तौर पे ये भी पूछ सकता है कि ई लर्निंग को, ई लर्निंग को परिभाषित, ई लर्निंग को, ई लर्निंग की व्याख्या कीजिए। ये भी पूछ सकता है कि ओवरहेड प्रोजेक्ट की व्याख्या कीजिए, वर्चुअल क्लासेस, एलसीडी, टेलीविजन, एक और छूट रहा है सीसीटीवी, सीसीटीवी भी है आपका, ठीक है, सीसीटीवी। तो अब ये बताइए इसमें से आप किसी, मैं किसी एक को नहीं कह सकता कि कौन सा पूछेगा, सबका कॉन्सेप्ट लगभग सेम है। सारी चीज़ें क्या हैं, शिक्षा के क्षेत्र में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है, ये शैक्षिक तकनीकी की देन है और इससे शिक्षा सुचारू रूप से चलती है। सबका मतलब सेम कॉन्सेप्ट है। मैं वीडियो बना के समझा दूंगा, लेकिन आप स्वयं ही पढ़ लीजिए, मैं तो रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि ई लर्निंग, इंटरनेट लर्निंग के बारे में आप बस एक बार देख लेंगे। देखिए वजह यह है ना, इनका कोई एक एग्जैक्ट कोई कॉन्सेप्ट हो ही नहीं सकता, इन सारे चीज़ों का एक आंसर हो ही नहीं सकता। ये बिल्कुल विचारवाद है, आपके विचार पे डिपेंड करता है, आपकी बुद्धि और विवेक पे डिपेंड करता है कि आप उत्तर को कैसे बनाते हैं। और मैं अगर नोट्स दूंगा या फिर मैं समझाऊंगा तो फिर वही बात हो जाएगी, आप एग्जाम्स में जाके उन चीज़ों को याद करने लग जाएंगे। तो सिंपल से कहने का मतलब है, चाहे वो ई लर्निंग हो, चाहे वो प्रोजेक्टर हो, चाहे वर्चुअल क्लास हो, स्मार्ट क्लास हो, कंप्यूटर हो, टेलीविज़न हो, इसमें कोई नई बात नहीं है जो आप नहीं जानते हैं। ये सारी चीज़ें शिक्षा में इस्तेमाल होने वाली है और सारी चीज़ों के बारे में आप बखूबी जानते हैं। तो आप स्वयं से एक बार देख लीजिए इसको, ठीक है, आप इसको स्वयं से एक बार देख लीजिए। एक सवाल इससे आएगा ही आएगा, किसी एक के बारे में व्याख्या, विशेषता, गुण, दोष पूछेगा ही पूछेगा। अब किसकी पूछेगा ये तो कोई नहीं कह सकता, ये तो वही कह सकता है जो पेपर सेट कर रहा है। लेकिन हाँ, आप एक बार स्वयं पिछले पाँच साल का क्वेश्चन पेपर उठाइए और सेक्शन सी में आएगा। सबसे बड़ी बात है कि पंद्रह नंबर में आएगा, सबसे बड़ी बात है सेक्शन सी में आएगा। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है और आसान है। क्या ये भाई लर्निंग, स्मार्ट क्लासेस, कंप्यूटर, क्या ये कुछ नहीं, आप ना पढ़े तब भी बहुत कुछ लिख सकते हैं। तो ये हो गई पार्ट ए की बात। अब दूसरा पार्ट बी में तीन केंद्र हैं, कौन कौन से भाई? सी आई ई टी, जिसको central institute of educational technology कहते हैं, केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान कहते हैं, ओके। दूसरा क्या है? इग्नू। इग्नू को तो आप बखूबी जानते होंगे, इग्नू से बच्चे डी एल एड और बी एड भी कहते हैं, करते हैं। इग्नू का फुल फॉर्म होता है Indira Gandhi national open university, Indira Gandhi राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय। और तीसरा है दोस्तों यूजीसी। यूजीसी भी सब पता है, यूजीसी कौन होता है? यूजीसी ही तो पूरे कॉलेजेस को मान्यता और यूनिवर्सिटीज़ को मान्यता देती है। इसीलिए तो हम कहते हैं कि क्या आपका कॉलेज यूजीसी से अप्रूव्ड है, क्या आपकी यूनिवर्सिटी यूजीसी से अप्रूव्ड है? क्यों? ये मान्यता देती है, यही निर्धारित करती है कि हाँ फला कॉलेज सही है। तो ठीक है, ये तीन चीज़ें हो गई। कौन सा? केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान, IGNOU, Indira Gandhi national open university, और तीसरा है दोस्तों यूजीसी, मतलब यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशंस, भारत का विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ये मान्यता देता है। तो इन तीनों पे मैं एक ही वीडियो में समझा दूंगा, ठीक है, आसान भाषा में समझा दूंगा, नोट्स में नहीं बताऊंगा, बस समझा दूंगा क्या चीज़ें होती हैं, कैसे काम करती हैं, इसका मुख्यालय कहाँ है, ये चीज़ आपको बता दूंगा एक वीडियो में। बाकी आप ये जो सारी चीज़ें हैं इसमें आप किसी एक को पढ़ लेंगे ना, सारी चीज़ें खुद लिख डालेंगे। ई लर्निंग क्या है, स्मार्ट क्लासेस, कंप्यूटर, ये सारी चीज़ें आप खुद लिख डालेंगे। तो मैं कहने का मतलब ये था कि प-, unit-5 में यही चीज़ें हैं और इसी में से प्रश्न बनता है, ठीक है। अब इनमें से किस पे प्रश्न बनेगा, देखिए ये कह पाना, एग्जैक्ट कहना ये बेमानी होगी। देखिए मैं झूठ नहीं बोल सकता हूँ कि ठीक है भाई तुम ई लर्निंग पढ़ लो, स्मार्ट कुछ भी पूछ सकता है, ये, ये तो उनके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये सवाल पूछे जाते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, बस ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आप पेपर उठा के देखेंगे ना पिछले 5 साल का, तो इसी में से मिलता जुलता है, बिल्कुल इसी में से सवाल पूछा जाएगा। और रही बात इसकी, तो मैं इसकी वीडियो बना के आपको अभी समझा देता हूँ, बस थोड़ी देर में वीडियो मैं बना के इसको समझा देता हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ आप अपने मन से इसको ज़रूर पढ़ लीजिए, देखिएगा बहुत सारे यूट्यूब से पे वीडियो है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन किए, तो बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, आपको सिंपल सा समझ जाना है कि मतलब क्या होता है ई लर्निंग, इसका मतलब क्या होता है, बस एक बार देख लेना है, किताबें बंद कर देना है। और unit-5 तो बहुत ही आसान है, आपने देख लिया, यही सारे प्रश्न बहुत आसान है। और रही बात इसकी, तो इसकी मैं वीडियो बना के आपको समझा दूंगा, ओके। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ आप कमेंट में बताइए कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, और प्लीज़ आप बता दीजिए, मुझे बहुत खुशी होती है सीरियसली आपके जब कमेंट्स आते हैं ना, तो मुझे लगता है कि चलो मैं कोई काम का आदमी हूँ, मतलब लोग रिस्पॉन्स कर रहे हैं, चलो अच्छा लग रहा है उनको भी, और मुझे ना खुशी होती है, एक मोटिवेशन मिलता है कि नहीं नहीं बच्चों को बताना है, बच्चे, अ, सच में वो देख रहे हैं वीडियो को, समझ रहे हैं, तो मुझे खुशी होती है बताने में। तो प्लीज़ आप कमेंट में बताते रहिए कि आपको जानकारी कैसी लग रही है, मेरी वीडियोज़ आपको कैसे लग रहे हैं। और प्लीज़ यारो, मतलब देखो मैं एक सिंपल सा वीडियो बनाता हूँ, आप नोटिस करेंगे ना मैं किसी भी वीडियो में नहीं कहता हूँ, तो शेयर कर दिया करें, जो भी आपके जानने वाले हैं उनसे शेयर कर दिया करें, कॉलेज ग्रुप में, किसी भी यूनिवर्सिटी ग्रुप में आप शेयर कर दिया करिए, ताकि उनका भी फ़ायदा हो जाए, क्योंकि अब तो वक्त कम है, बच्चे पढ़ लेंगे और सारे साल तो ऐसे ही हमारे बर्बाद हो गया, ठीक है। तो शेयर कर दिया करिए, ठीक है। और सब्सक्राइब, ये सब चीज़ें मैं नहीं कहता हूँ, आप बस पढ़िए, इसको देखिए और समझिए, ओके। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, मिलते हैं कमेंट बॉक्स से। जय हिंद।